ब्रम्हांड में पृत्वी के अलावा क्या कहीं और जीवन है और अगर है तो कैसा विज्ञानिकों के लिए ये अब तक बड़ा सवाल बना हुआ है इसी साल जून में अमरीकी सरकार ने Unidentified Flying Objects यानि UFO से जुड़ी एक रिपोर्ट डीक्लासिफाई की जिसमें कहा गया कि अब तक पृत्वी पर एलियन्स के आने के सबूत नहीं मिले हैं हाला कि रिपोर्ट में एलियन्स के होने की संभावना से इनकार नहीं किया गया है बीते कई दशकों से वैज्ञानिक इस सवाल का जवाब तलाशने की कोशिश कर रहे हैं वो पृत्वी से करीब चार लाइटियर दूर एलफा सेंचुरीट में जल्द जीवन की तलाश शुरू करने वाले हैं लेकिन क्या वो एलियन्स को खोज पाएंगे और क्या प्रत्वी से दूर कहीं और भी जीवन है इस सबताहद दुनिया जहान में पड़ताल इन्ही सवालों की और इस पर जर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं चार एक्सपर्ट्स नैटली हेंज लेखिका हैं और साइंस फिक्षन में दिल्चस्पी रखती हैं वो बताती हैं कि 2000 साल पहले जब ना तो स्पेस अब्जर्वेटरी थी और ना ही अंतरिक्षियान की कलपना की गई थी उस वक्त लूशियन्स नाम के एक यूनानी लेखक ने अपनी किताब में प्रित्वी से दूर जीवन का जिक्र किया था अ ट्रू हिस्ट्री नाम की अपनी किताब में लूशियन्स कुछ यात्रियों की कहानी लिखते हैं जो एक बवंडर में फसकर चान तक पहुँच गए इस सफर में उन्हें साथ दिन लगे जबकि आजकर रॉकेट से चान तक जाने में इसका करीब आधा वक्त लगता है वहाँ चान्द के राजा और सूरे के समराट के बीच युद्ध चल रहा होता है और उनके पास अजीबो गरीब दिखने वाली सेनाएं होती है लूशियन्स ने चान्द पर पंक वाले घोडों और विशालकाय गिद्धों का जिक्र किया है उन्होंने अजीबो गरीब लोगों के बारे में लिखा है जिन्हें एलियन्स कहना गलत नहीं होगा इसके करीब 800 साल बाद दस्वी सदी के जापान में एक और साइंस विक्षन कहानी ती बैंबू कटर्स डॉटर लिखी गई थी ये कहानी कुछ ऐसी है कि बास काटने वाले एक व्यक्ती को एक दिन बास के भीतर तेज रोशनी दिखी उसे वहाँ एक नन्नी बच्ची मिली जिसे वो घर ले आया और अपनी बेटी की तरह पाल पोस कर बढ़ा किया बाद में लड़की ने बताया कि वो चांद से है लेकिन ऐसा क्यूं है कि जिन पहली कहानियों में एलियन्स का जिकर है उनमें चांद का भी जिकर है ये बात सही है कि लंबे वक्त तक चांद के ही बारे में लिखा जाता रहा है शायद ऐसा इसलिए क्योंकि धर्ती से चांद साफ दिखता है लेकिन शुक्र या मंगल नहीं दिखते लेकिन जल्द ही पृत्वी पर मंगल भी चर्चा का विशे बना 1870 के दशक में एक इतालवी खगोल विज्यानी जियोवानी वर्जीनियो शिया परेली ने टेलिस्कोप से मंगल ग्रह को देखा और इसके बारे में विस्तार से लिखा उन्होंने मंगल की सतह पर नालियों जैसी लकीरे देखी जिनको उन्होंने कनाली कहा लोगों को लगा कि वो कनाल यानी नहरों की बात कर रही हैं उस वक्त सुएज नहर का काम पूरा हुआ था इसके बाद ये धार्णा बनने लगी कि मंगल ग्रह पर रहने वालों ने वहां नहरे खो दी हैं इसके कुछ साल बाद पोलेंड के एक पादरी ने अलेरियल A Voice to Other Worlds नाम की एक किताब लिखी जिसमें उन्होंने मंगल पर रहने वाले 9 फीट लंबे शाकहरी लोगों का जिक्र किया पहली बार उन्होंने इनके लिए मार्शियन शब्द का इस्तिमाल किया इसी दौर में रेडियो पर H.G. Wales की किताब War of the Worlds का नाटिय रुपांतरन प्रसारित किया गया इस कहानी को एक न्यूस बुलिटिन सीरीज की शकल में कुछ इस तरह सुनाया कि सुनने वालों को लगा मार्शियन ने पृत्वी पर हमला किया है पार्ट टू दूसरे ग्रहों पर जीवन की खोज 1960 के दशक में एक युवा वेग्यानिक, स्रैंक ड्रेक ने कहा कि एक सौर मंदल से दूसरे सौर मंदल को सिगनल भेजने के लिए विश्वयुद्ध के दौरान विकसित की गई रेडियो तक्नीक का इस्तिमाल किया जा सकता है और हो सकता है कि एलियन्स भी ऐसा कर रहे हों। ऐसे में उनके अस्तित्व को खोजने के लिए हमें जो करना है वो है बस उनके सिगनल को पकड़ना। फ्रैंक ने वेस्ट परजीनिया की अब्जर्वेटरी में मौजूर रेडियो एंटीना का मुह नजदी की तारों की तरफ मोड़ दिया। उनकी कोशिश थी कि अगर एलियन्स सिगनल भेज रहे हैं तो वो उन्हें पकड़ सकें। वो दो तारों पर नज़र रख रहे थे। मौज़दार बात ये थी कि एक तारे से उन्हें कोई सिगनल नहीं मिला लेकिन दूसरे से कुछ आवाज सुनाई दी। उन्हें लगा उन्होंने एलियन्स को ढूंड लिया है। हालंकि ये सेना का कोई विमान हो सकता था। वो कुछ ऐसी है। ये असल में किसी एलियन का सिगनल नहीं है। बलकि सेथ ने सिमुलेशन से इसे तयार किया है। ताकि समझा जा सके कि वो क्या तलाश कर रहे हैं। लेकिन मुश्किल ये थी कि इसके लिए उन्हें लाखों रेडियो फ्रिक्वेंसी को देखना था। फि ये बड़ी समस्या थी। एलियन्स ने ये संदेश तो भेजा नहीं कि किस फ्रिक्वेंसी पर मुझे त्यून इन करना है। ऐसे में मुझे हर फ्रिक्वेंसी चेक करनी थी। लेकिन ऐसा करना समय की बरबादी थी। हमें ऐसे रिसीवर चाहिए जो सभी चैनल एक साथ सुन सकें। ओहायो युनिवरसिटी के एक खगोल विज्यानी जब रेडियो टेलिस्कोप का डेटा देख रहे थे उन्हें बेहत अधिक तीवरता और फ्रिक्वेंसी वाले सिगनल मिले। उन्हें लगा ये एलियन के सिगनल हैं। कुछ नहीं मिला। ऐसे में दो संभावनाए थी। या तो वो एलियन्स थे या फिर प्रित्वी पर ही किसी चीज़ की आवास थी। उन्हें सो नब्बे के दशक के शुरुआत में सेटी इंस्टिट्यूट को मिल रही सरकारी मदद बंद हो गई। लेकिन ही एलियन्स की खोज का अंत नहीं था। पार्ट त्री क्यापलर अपने सौर मंदल में नए छोटे ग्रह और ड्वार्स ग्रह खोज निकाले। और एक बार फिर सवाल उखने लगा कि क्या हमारे सौर मंदल से बाहर भी ऐसे ग्रह हो सकते हैं जहां जीवन हो। मार्च दो हजार नौ में नासा ने कैपलर अंतरिक्षियान लांच किया। इसमें टेलिस्कोप वाली एक अब्सरवेटरी थी जिसका उदेश पृत्वी के बाहर जीवन की तलाश करना था। कैपलर एक चतुर विचार था। ये ऐसा था कि धरती से दूर आप एक ऐसी जगह उसे रखें जहां से वो पूरे अंतरिक्ष पर नजर रख सके। कैपलर कई सालों तक तारों पर नजर रखता रहा। उसका काम ये देखना था कि किसी तारे से आ रही रोशनी बदलती है या नहीं। अगर रोशनी में बदलाओ आया तो मतलब ये कि हमारे और उस तारे के बीच से कुछ गुजर रहा है। ये शायद कोई ग्रह हो। अगर किसी तारे के टिम्टिमाने में पैटरन है तो पता चलता है कि कोई चीज उसका चक्कर लगा रही है। कैपलर के जरिये कुछ ग्रह ढूनने की उम्मीद थी लेकिन 9 साल के अपनी वक्त में उसने सौर मंदल के बाहर 2600 ग्रह ढूने लेकिन इन में से कितनों पर जीवन हो सकता है। इस बारे में मोटा मोटा अनुमान लगाया जाता है क्योंकि हमें ये नहीं पता कि किन हालातों में जीवन पनपता है। हमारे सामने केवल पृत्वी का उदाहरण है। लेकिन हम ये मान सकते हैं कि पृत्वी के आकार का कोई ग्रह अगर किसी खास climate zone में हो तो वहाँ जीवन की संभावना हो सकती है। इस हिसाब से कहा जा सकता है कि हमारी आकाश गंगा में ऐसे 30 करोड ग्रह हो सकते हैं। डेविड ग्रिंस्पून के अनुसार ये खोज वो क्रांती थी जिसने धर्ती के बाहर जीवन की संभावना को लेकर वैज्ञानिकों की सोच को बदल दिया। अधिकतर ख़वोल वैज्ञानी या वैज्ञानिक कहेंगे कि उन्हें भरोसा है कि किसी और ग्रह पर भी जीवन होगा। अब तक प्रित्वी के बारे में ऐसा कुछ खास नहीं पता चला है जिससे ये कहा जा सके कि जीवन केवल यहीं पनप सकता था। धरती पर एक्स्ट्रीमोफाइल्स जैसे कुछ जीवों की खोज भी हुई जो ये साबित करते हैं कि बेहद मुश्किल परिस्थित्यों में भी जीवन पनप सकता है। फैज्यानिकों को भरोसा है कि ये नन्ने जीव जो जीवन की शुरुवात का आधार रहे हैं पूरे ब्रह्मांड में फैले हुए हैं। इस नहीं खोज ने एक बार फिर एलियन्स की तलाश में दिल्चस्पी बढ़ाई। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि अगर कहीं एलियन्स मिल भी गए तो क्या। स्टीवन डिक खगोल विज्ञानी हैं और विज्ञान के इतिहासकार हैं। वो नासा में प्रमुख इतिहासकार रह चुके हैं। दूसरे खगोल विज्ञानियों की तरह स्टीवन को भी यकीन है कि प्रित्वी से परे भी कहीं जीवन है। लेकिन उन्हें चिंता इस बात की है कि इसका पता चलने के बाद क्या होगा। स्टीवन डिक कई सालों तक नासा प्रायोजित एलियन लाइफ प्रिपरेशन प्रोग्राम का हिससा रह चुके हैं। वो कहते हैं कि हमें अब तक यही नहीं पता कि जिन्हें हम खोज रहे हैं, वो हैं कैसे और हम से मिलकर उनकी क्या प्रतिक्रिया होगी। हम यह मानकर नहीं चल सकते कि इलियन अच्छे हैं होंगे। माईकरोब के स्तर पर भी देखा जाये, संभाव है कि दूसरे ग्रह से आया बैक्टरिया, यहां सक्क्रमण, पहला सकता है। हमें नहीं पता कि एलियन की दुनिया में परुपकार का सिद्दान है भी या नहीं। लेकिन क्या ऐसा भी हो सकता है कि जिन एलियन्स की तलाश हम कर रहे हैं वो हमें ढून रहे हों और हमसे मिलने प्रिच्वी पर आ जाएं और इससे भी बड़ा सवाल ये कि हम एलियन्स से बात कैसे करेंगे? ये गंभीर चर्चा का विशा है मुझे लगता है कि फिल्म अराइवल में इस बात को बहतर तरीकर से दिखाया गया है इसमें कुछ एलियन्स इनसानों से बात करने की कोशिश करते हैं आपको ऐसी भाशा चाहिए जिसे लेकर पूरे ब्रह्मान में समझ हो कई लोगों को लगता है कि गंभी इसका जवाब हो सकती है लेकिन इसे लेकर भी अलग-अलग थियोरी है कुछ कहते हैं कि गंभी का अविशकार क्या गया और कुछ मानते हैं कि इसे खो जा गया इसके अलावा भी कई और सवाल हैं जो परिशानी का सबब हो सकते हैं जैसे क्या हम उन्हें धर्म के दाइरे में देखेंगे हम उनके साथ किस तरह का व्यवहार करेंगे और फिर धर्ती की तरफ से उनसे बात कौन करेगा सयुक्तरश्ट या फिर कोई और इन सवालों के जवाब अब तक किसी के पास नहीं है मुझे लगता है कि हमारे पास कोई योजना होनी चाहिए हमें नहीं पता कि क्या करना चाहिए लेकिन इसके बारे में पहले से सोचा जाए तो बहतर होगा लौटते हैं अपने सवाल पर क्या वाकई में एलियन्स हैं? हम जानते हैं कि अब तक दूसरे ग्रह पर जीवन को लेकर हमें कोई ठोस सबूत नहीं मिले हैं दश्कों की खोज के बाद भी इस मामले में हम अभी वही हैं जहां से चले थे लेकिन इसे अलग नजरिये से भी देखा जा सकता है ये संभावना का सवाल है ब्रम्हान्ड में लाखों अकाश गंगाएं हैं जिन में से एक हमारी मिलकीवे है और हमारी अकाश गंगा में भी अर्बों ग्रह है ये संभव है कि प्रत्वी ऐसा अकेला ग्रह नहीं होगा जहां जीवन पन अपसका है हो सकता है कि किसी और ग्रह पर भी जीवन हो और शायद हमारे जैसा ही हो हो सकता है कि किसी दिन हम एलियन्स को खोज पाएं या फिर शायद वो हमें पहले खोज लें